क्या आपको पता है कि प्लेन में चढ़ने के बाद फ्लाइट मोड को आन करना क्यों कंपलसरी होता है और अगर फ्लाइट मोड आन ना किया जाए तो प्लेन को क्या होगा आपको तो ये तो पता ही है कि प्लेन में चढ़ने के बाद हम लोग को एरो प्लेन मोड एर प्लेन को आन करने से दो लोग के ग्रुप को फायदा होता है एक तो पाइलट्स और दूसरा आप यानि पैसेंजर्स कैसे तो क्या है न कि जब प्लेन हवा में टेक आफ करता है न तब पाइलट जो है उसको नीचे का कंट्रोल टावर से सिगनल एंड कम्मिनिकेशन मिलती है एंड प अगर प्लेन में कोई एक व्यक्ति मोबाइल आउन कर ले तो वो मोबाइल का जो सिम है न वो टावर को स्कैन करने लएगा धरती पे मौजूद टावर को और यह जो स्कैनिंग है यह पाइलट और नीचे के ग्राउंड टावर के बीच में जो कनेक्शन है न उसको इंटरफ होता है न वो सुनाई दिन लाएगा और अगर मान लो प्लेन में सभी लोगों ने अन कर दिया अपना वाइल फोन तब पाइलट के हेड़फोन में इतनी आवाज आएगी कि उसको इंस्ट्रक्शन मिली नहीं पाएगा और उसको पता ने चल पाएगा कि आगे विदर कैसा ह है आगे कोई और फ्लाइट तो पास नहीं हो रही है और और दोज इंफोर्मेशन जो कि उसे नीचे कंट्रोल टावर से मिलती है तो नीचे मौझूद ग्राउंड कंट्रोल टावर एक बहुत ही इंपोर्टेंट रोल प्ले करता है फ्लाइट के सेफटी में कि वो सेफ रहे और सही से उड़े और सही डिरेक्शन में जाए तो अगर फोन्स ओन रहेंगे फ्लाइट में तो फोन कॉंस्टेंटली सिगनल सर्च करने का कोशिश करेगा नीचे धरती पे मौझूद नियरेस्ट टावर से और इससे ना फोन का भी हीटिंग और बढ़ जाएगा क्योंकि हमेंसा एकदम कहा है टावर कहा है सिगनल वो खोशते रहता है और बिना मतलब के बैटरी भी ड्रेन होगा और पाइलट को भी सिगनल में इंटरफेरेंस मिलेगा जिसे उसको दिक्कत होगी और यही कारण है कि फोन्स में फ्लाइट मोड अन करने का रूल है प्लेन में ट्र कानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर अन कर लेना